काश अपने चेहरे से Pigmentation, Hyperpigmentation, Freckles, झाइयाँ इस तरह की चीज़ें गायब करना इतना ज़्यादा आसान होता। अब आप ये सोच रहे होंगे कि भाई अभी मैंने जो इतनी मोटी मोटी टर्म्स यूज़ की हैं इन सब का मतलब क्या होता है, क्या ये सारी चीज़ें एक ही हैं यानी सेम ही हैं या फिर ये सब अलग अलग स्किन प्रॉब्लम्स हैं। बात अगर Pigmentation की करें तो Pigmentation सिंपली हमारे स्किन के कलर को कहते हैं। जब हम अंदर से हेल्दी होते हैं तो हमारी स्किन का कलर, टेक्सचर सब कुछ नॉर्मल होता है, लेकिन जब हमारे अंदर इंटरनली कोई हेल्थ प्रॉब्लम होता है या किसी चीज़ की कमी होने लगती है तो उस चीज़ की वजह से हमारी स्किन का टेक्सचर, हमारी स्किन का कलर डार्क होने लगता है, जिसे हम Hyperpigmentation करते हैं। और अगर किसी वजह से हमारी स्किन का कलर लाइट होने लगता है तो उसे हम Hypopigmentation कहते हैं। आसान अल्फाजों में Pigmentation का मतलब होता है जी हमारी स्किन का कलर, और Pigmentation को इटसेल्फ एक स्किन डिसऑर्डर कंसिडर किया जाता है जो आपकी स्किन के कलर को अफेक्ट करता है। हमारी स्किन को कलर एक तरह के पिगमेंट से दिया जाता है जिसे मेलानिन कहा जाता है, और मेलानिन को बनाने वाले होते हैं हमारी बॉडी में मौजूद कुछ स्पेशल सेल्स। जब ये सेल्स डैमेज या ख़राब होने लगते हैं तो ये हमारी स्किन में मेलानिन की प्रोडक्शन को अफेक्ट करने लगते हैं, जिससे हमारी skin discolouration का प्रॉब्लम फेस करने लगती है। तो जी अगर मैं आपको सिंपल अल्फाजों में समझाऊं तो Pigmentation आपकी स्किन का कलर होता है, और अगर अचानक से आपकी स्किन का कलर डार्क होने लगा है या डार्कनेस की तरफ जाने लगा है तो आपको Hyperpigmentation का मसला है, और अगर लाइट होने लगा है तो आपको Hypopigmentation का मसला है। अब ज़्यादातर देखने में Hyperpigmentation का मसला आता है, इसलिए इस वीडियो में भी हम Hyperpigmentation को ही डिस्कस करेंगे। Hyperpigmentation की निशानी होती है जी आपके चेहरे पर एजिंग स्पॉट्स बन जाना, melasma बन जाना या फिर पोस्ट इन्फ्लेमेटरी ट्रॉमा हो जाना। ये सारी चीज़ें जो आपकी स्किन पर इस तरह से आने लग जाती हैं इसे हम Hyperpigmentation कहते हैं। तो जी जैसे कि मैंने आपको बताया कि सबसे ज़्यादा कॉमन जो होता है वो Hyperpigmentation का मसला होता है, जिसमें इस तरह से आपके चेहरे पर निशानात पड़ना शुरू हो जाते हैं। अगर आपको याद हो तो इस वीडियो के शुरू में मैंने Freckles का भी ज़िक्र किया था, यानी झाइयों का ज़िक्र किया था।
तो झाइयाँ भी एक तरह की you know hyper pigmentation की कंडीशन होती है। तो अगर आपको झाइयों का प्रॉब्लम है तो वो भी Hyperpigmentation के अंडर ही आएगा। तो जी अगर आपके चेहरे पर इस तरह के निशानात आना शुरू हो गए हैं या ऑलरेडी आ चुके हैं तो आपको Hyperpigmentation का मसला है और इसका ट्रीटमेंट भी Hyperpigmentation वाला ही होगा। तो जी सोल्यूशन की तरफ जाने से पहले देख लेते हैं कि आखिरकार ये Hyperpigmentation का मसला क्यों होना शुरू हो जाता है। Hyperpigmentation का मसला उस वक्त होना शुरू हो जाता है जब हमारी स्किन में मेलानिन की प्रोडक्शन बढ़ने लग जाती है। अगर मैं यहाँ आपको बताऊँ कि भाई ये मेलानिन किस बला का नाम है, तो ये एक तरह का पिगमेंट होता है जो हमारी स्किन को, हमारे बालों को, हमारी आँखों को कलर प्रोवाइड करता है। तो भाई ये क्यों बढ़ने लग जाता है, उसके बहुत सारे रीज़न्स होते हैं। सबसे पहला रीज़न होता है तो जी अगर आप बहुत ज़्यादा धूप में काम करते हैं या धूप में बाहर निकलते हैं अपने चेहरे को ढांपे बिना, तो डेफ़िनेटली आपको Freckles या झाइयों का मसला होगा, आपको Hyperpigmentation का मसला होगा। इसलिए आपने अक्सर देखा होगा कि जो लोग खेतों में काम करते हैं, एग्रीकल्चर में काम करते हैं या धूप में काम करते हैं, उनके चेहरे पर अक्सर झाइयों का प्रॉब्लम रहता है। दूसरा रीज़न है जी हार्मोनल चेंजेस। जी हाँ, हमारी बॉडी में अक्सर हार्मोनल चेंजेस की वजह से भी मेलानिन की प्रोडक्शन बढ़ने लग जाती है। कभी-कभी हम में से कुछ लोग हार्मोनल ट्रीटमेंट्स ले रहे होते हैं, उसके रिज़ल्ट में भी या उसके साइड इफ़ेक्ट में भी ये वाला मसला हो सकता है। जी हाँ, मेलानिन का बढ़ जाना एजिंग की साइंस में से एक है। अगर आपकी एज 40 अबव है और आपको चेहरे पर एजिंग स्पॉट्स आने लगे हैं, झाइयाँ बनने लगी हैं, you know इस तरह की प्रॉब्लम होने लगी है, तो ये एजिंग की वजह से भी हो सकता है। अक्सर स्किन पर किसी किस्म की चोट लग जाना, बीमारी का हो जाना या जल जाना, इन सारी चीज़ों की वजह से हमने अक्सर देखा है कि you know हमारा ज़ख़म तो भर जाता है लेकिन चेहरे पर निशानात छोड़ जाता है। तो ये रीज़न भी एक हो सकता है आपके चेहरे पर एजिंग स्पॉट्स आने का या एक्नी स्कार्स बनने का या निशानात पड़ने का। Hyperpigmentation का मसला मोस्ट ऑफ़ the time किसी बीमारी के नतीजे में भी हो सकता है और अक्सर हम कोई ऐसी दवाई ले रहे होते हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी में मेलानिन की प्रोडक्शन डिस्टर्ब होने लग जाती है और अक्सर प्रेगनेंसी की वजह से भी हमें ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। थायराइड प्रॉब्लम की वजह से हमने अक्सर देखा है कि लेडीज़ में melasma की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है।
तो जी ये थी कुछ मोटी मोटी वजूहात जिनकी वजह से हो सकता है कि आपको Hyperpigmentation का मसला हो रहा हो या होना शुरू हो गया हो। अब ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें हमें बताती हैं कि हम इन्हें कंट्रोल तो कर नहीं सकते। सो अगर एक प्रॉब्लम हो जाती है तो बजाय उस पर रोने के हमें हमेशा सल्यूशन की तरफ जाना होता है और हम ये देखते हैं कि हम किस तरीके से इस प्रॉब्लम को कंट्रोल कर पाएँ, कम कर पाएँ या फिर ख़त्म कर पाएँ। मेडिकली देखा जाए तो इसके बहुत सारे ट्रीटमेंट्स मौजूद हैं, यानी बहुत सारी ट्रॉपिकल क्रीम्स आती हैं, कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स आते हैं जिन्हें लोग करवा के इस प्रॉब्लम का ख़ात्मा या इस प्रॉब्लम को कंट्रोल कर लेते हैं। लेकिन ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें थोड़ी सी एक्सपेंसिव होती हैं और हर कोई इन्हें अफोर्ड नहीं कर पाता और एट टाइम्स इनके रिज़ल्ट लॉन्ग टर्म भी नहीं होते, यानी अक्सर ये दोबारा भी आना शुरू हो जाती हैं। तो भाई हम सब चाहते हैं कि ट्रीटमेंट ऐसा हो जो लॉन्ग टर्म भी हो और हमारी जेब पर भारी भी ना हो और जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी ना हो। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ होम रेमेडीज़ की। वैसे तो Hyperpigmentation को ट्रीट करना कोई इतना भी आसान काम नहीं है, चाहे आप इसे होम रेमेडीज़ से करें या ट्रॉपिकल क्रीम से करें या किसी भी मेडिकल प्रोसीजर से करें, ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है। अगर आपको झाइयों का प्रॉब्लम होना शुरू हुआ है तब तो आप इसे जल्दी कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन अगर आपकी झाइयाँ पुरानी हैं, आपको Hyperpigmentation पुराना है, आपका melasma पुराना है, Age Spots पुराने हैं, तो डेफ़िनेटली इसको कंट्रोल करने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मैं यहाँ मैं आपको एक रियलिटी चेक दे दूँ कि अगर आपको Hyperpigmentation का मसला हुआ है तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा, थोड़ा सा सब्र रखना होगा और आगे जो रेमेडी मैं आपको बताने वाली हूँ डेफ़िनेटली उसको इस्तेमाल करने के बाद आपको एक वाज़ेह डिफरेंस नज़र आएगा। तो जी नोट कर लें जल्दी जल्दी कि इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी। सबसे पहली चीज़ है जी पपाया पेस्ट, दूसरी चीज़ है जी राइस फ्लावर यानी चावल का आटा, और तीसरी चीज़ है योगर्ट यानी दही या फिर उसकी जगह हनी यानी शहद। तो जी आपने ये तीनों चीज़ें रख लेनी है अपने पास ख़रीद कर। और उसके बाद इसका बनाने का तरीका ये है कि सिंपली आपने दो चम्मच जितना पपाया यानी पपीते का पेस्ट ले लेना है और उसके बाद उसमें एक चम्मच जितना चावल का आटा यानी राइस फ्लावर ऐड करना है। और तीसरी चीज़ में आपके पास ऑप्शन है, अगर आपको दही सूट करता है तो आप उसमें दही मिक्स कर लें, अगर आपको हनी सूट करता है तो आप उसमें हनी मिक्स कर लें। अब इन तीनों चीज़ों को अच्छे से पेस्ट बना लें। अगर आपका पेस्ट थोड़ा सा गाढ़ा बन रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं इसे कंसिस्टेंसी देने के लिए, लेकिन अगर आप योगर्ट ऐड करेंगे तो ये अच्छा सा एक फ़ाइन पेस्ट ऑलरेडी बन जाएगा।
तो जी सिंपली आपने इन तीनों चीज़ों को मिलाकर एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। और क्योंकि आजकल गर्मियों का मौसम है तो आप इसे पाँच से दस मिनट फ्रीज़र में रख दें ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। अब जी सिंपली रोज़ रात सोने से पहले अपने चेहरे को अच्छे से क्लेंस कर लें, अच्छे से धो लें, सफाई कर लें उसकी। उसके बाद इस पेस्ट को अपने पूरे चेहरे पर अप्लाई करें। पूरे चेहरे पर अप्लाई करने के बाद आपने इसे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट अपने चेहरे पर लगे रहने देना है। उसके बाद आपने पाँच से छः मिनट लगाकर हल्के हल्के हाथों से मसाज करना है, स्क्रबिंग करनी है, फिर इसे ठंडे पानी से धो लेना है। ये वाला फेस पैक बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा उन लोगों के लिए जिन्हें Age Spots का मसला है, melasma का मसला है, Freckles का मसला है। अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो आप डेफिनेटली एक वाज़ेह डिफरेंस अपने Freckles में, अपने melasma में, अपने Age Spots में महसूस करेंगे। आप चाहें तो इसे रोज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर चाहें तो एवरी ऑल्टरनेट डे इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। पपाया हमारी स्किन को ट्रीट करने में इस तरीके से हेल्प करता है कि भाई ये हमारे स्किन के सेल्स की ग्रोथ को बढ़ाता है और डैमेज या डेड सेल्स जो होता है उन्हें ख़त्म करता है। साथ ही इसमें मौजूद एंजाइम जिसे पपाइन कहते हैं बहुत ज़्यादा एक्सफोलिएटिंग प्रॉपर्टीज़ रखता है और इसमें मौजूद होता है जी A H A alpha hydroxy acid, जो कि एक तरह का फ्रूटी एसिड है और हेल्प करता है स्किन ब्राइटनिंग में और ड्राई स्किन के प्रॉब्लम से भी डील करता है। और साथ ही हमने इसमें इस्तेमाल किया है दही, चावल का आटा या फिर शहद। तो भाई इन तीनों चीज़ों के फ़ायदे तो मैं अपनी अक्सर वीडियोस में बताती रहती हूँ, इसलिए अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस अब तक नहीं देखी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी प्लेलिस्ट में जाएं और मेरी उन वीडियोस को देखें, उन रेमेडीज़ को देखें। उसमें मैंने बताया है कि चावल का आटा कितना ज़्यादा हेल्पफुल होता है, दही कितना ज़्यादा हेल्पफुल होता है और शहद कितना ज़्यादा हेल्पफुल होता है। सो जी ये थी एक आसान सी रेमेडी Pigmentation को केटर करने के लिए। डेफिनेटली इसके रिज़ल्ट्स आपको एक या दो दिन में नहीं मिलेंगे, आपको रेगुलरली इस्तेमाल करना पड़ेगा। चलें जी इसी के साथ करती हूँ वीडियो को एंड। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये आसान सी रेमेडी पसंद आई होगी। अगर रेमेडी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।